Hello everyone and welcome back to my channel Learner's Hub. तो आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है The Drover's Wife, जो कि एक ऑस्ट्रेलियन writer Henry Lawson के द्वारा लिखा गया है। तो इस स्टोरी को बेसिकली ईयर 1892 में लिखा गया था और फिर उसी ईयर 1892 में ही इसे एक पीरियोडिकल मैगजीन द बुलेटिन में पब्लिश भी करवा दिया गया था। और बात कर ले इस टॉपिक के जॉनर की, तो ये एक short story है जो कि बेसिकली डील करता है एक ड्रोवर यानी एक चरवाहा या हर्ट्समैन की जो वाइफ होती है उसके स्ट्रगलिंग और हार्डशिप लाइफ से ये उससे डील करता है। यानी किस तरह से एक चरवाहा जो होता है जब वो अपने भेड़ बकरियों को चराने के लिए वो दूर दूर अपने लंबे सफ़र को तय करता है और वो महीनों महीनों जब घर नहीं लौटता है तो कैसे उसकी वाइफ जो है वो अकेले ही अपने बच्चों को संभालती है, कैसे वो अपने जीने के लिए स्ट्रगल करती है और वो नेचुरल कैलेमिटीज़ से और बाकी के प्रॉब्लम से फाइट करती है, इन सब चीज़ों को इस स्टोरी में दिखाया गया है। और रही बात इस स्टोरी के सेटिंग की, तो इस स्टोरी को ऑस्ट्रेलिया के एक आउटर बैक रीजन में सेट किया गया है, यानी ऑस्ट्रेलिया के शहरों से 19 मील दूर वहाँ के एक बाहरी क्षेत्र में या एक रिमोट एरिया में सेट किया गया है जहाँ पर झाड़ियाँ या बुशेस हैं। तो इस स्टोरी को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टोरी के कुछ मेजर कैरेक्टर्स से इंट्रोड्यूस करवाना चाहता हूँ ताकि आगे चलकर आप लोगों को ये स्टोरी अच्छे से समझ में आ जाए। तो इस स्टोरी के सबसे पहले कैरेक्टर हैं द ड्रोवर यानी एक हर्ट्समैन या एक चरवाहा जो कि हमेशा अपने घर से दूर रहता है अपनी भेड़ बकरियों और बाकी के डोमेस्टिक एनिमल्स को चराने की वजह से, और वो एक काफ़ी डिसेंट हस्बैंड है और जितना उससे हो सकता है वो उतना अपनी फैमिली का ख्याल रखने की कोशिश करता है। वो अपने इस ड्रोवर मैन या हर्ट्समैन का प्रोफेशन को छोड़ना तो ज़रूर चाहता है और एक फार्मर के रूप में सेटल होना चाहता है, बट उसकी फाइनेंशियल कंडीशन अभी कुछ खास अच्छी ना होने की वजह से वो अपने इस जॉब को छोड़ भी नहीं पा रहा है और इस स्टोरी में वो कभी भी खुद फिजिकली अपीयर नहीं होता है। अब इसके बाद फिर सेकंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है यहाँ पे वो है The Drover's Wife यानी उस चरवाहे की वाइफ जो कि इस स्टोरी की प्रोटागनिस्ट या सेंट्रल कैरेक्टर भी है। तो उसने अपने लाइफ में काफ़ी सारे चैलेंजेस को और हार्डशिप को अकेले ही फेस किया है और इस लेडी के टोटल चार बच्चे हैं जिनमें से दो लड़के हैं जिनका नाम टॉमी और जैकी है और दो छोटी बच्चियां जिनका नाम इस स्टोरी में हमें नहीं बताया गया है। तो टॉमी जो है वो इनका बड़ा बेटा होता है जो कि लगभग ग्यारह साल का है और वो हमेशा ही अपनी माँ को प्रोटेक्ट करने की कोशिश में रहता है और इसीलिए वो इस स्टोरी में एक सांप को मारने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा डिटरमाइंड होता है।
अब इसके बाद फिर अगला जो कैरेक्टर है उसका नाम है जैकी, जो कि इनका दूसरा बेटा होता है और वो टॉमी से उम्र में छोटा होता है। और इस स्टोरी में जैकी जो है वो बार बार अपनी माँ से कंप्लेन करता है कि उसका बड़ा भाई टॉमी उसे सोने में डिस्टर्ब कर रहा है, जिसकी वजह से उसकी माँ जो है वो उसके लिए थोड़ा और रूम या स्पेस बना देती है ताकि वो अच्छे से सो सके। और अब इस स्टोरी का लास्ट जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर बाकी है वो है एलिगेटर का। तो एलिगेटर जो है वो असल में उनके एक फैमिली डॉग का ही नाम होता है, जो कि एक ब्लैक कलर का बड़ा सा मॉन्ग्रेल डॉग है। तो बेसिकली वो एक काफ़ी फियरलेस किस्म का डॉग है और वो अपने फैमिली को बचाने के लिए हमेशा आगे रहता है। तो चलिए ये तो हमने डिस्कस कर लिया इस स्टोरी से रिलेटेड कुछ मेजर कैरेक्टर्स को। तो कुछ और भी माइनर कैरेक्टर्स हैं इस स्टोरी में जो कि हम लोग इस स्टोरी के दौरान डिस्कस करेंगे। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा टॉपिक है The Drover's Wife, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो इस स्टोरी की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि शाम का समय होता है और ऑस्ट्रेलिया के शहरों से दूर वहाँ के एक बाहरी क्षेत्र में या एक रिमोट एरिया में एक बुश वुमेन या कह ले एक चरवाहे की जो वाइफ होती है वो अकेले ही अपने चार बच्चों के साथ वो वहाँ पर एक छोटे से घर में या हट में रह रही होती है। तो इनका घर जो है उसमें टोटल दो रूम होते हैं, बाहर के साइड में एक वरांडा और इनके घर के कोने में एक बड़ा सा लकड़ी का बना हुआ किचन होता है जो कि इनके घर से भी थोड़ा बड़ा ही लगता है। तो अब वो लेडी जो है वो नॉर्मली अपने किचन में काम कर रही होती है और उसके चारों बच्चे जो थे वो घर के आसपास खेल रहे होते हैं। तो अब तभी अचानक से फिर क्या होता है, तभी उनका एक बच्चा ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है और वो कहता है, सांप मम्मी यहाँ पर सांप है। तो उसकी माँ जो है यानी वो बुश वुमेन वो तुरंत अपना सारा काम काज छोड़कर वो किचन से बाहर निकलती है और वो अपने एक छोटी सी बच्चे को ज़मीन से उठाते हुए अपने गोद में लेती है और एक लकड़ी के डंडे को पकड़े हुए वो अपने बड़े बेटे टॉमी से पूछती है, कहाँ है सांप, बोलो कहाँ है वो। तो टॉमी फिर उन्हें कहता है कि वो उन लकड़ियों के ढेर में घुस गया है और इसके साथ ही टॉमी अपनी माँ को आगे जाने से रोकता है और कहता है कि माँ आप वहाँ आगे मत जाओ, मैं उसे देखता हूँ। तो उसकी माँ फिर उसे ज़ोर से डांट लगाती है कि टॉमी तुम वहाँ से पीछे हटो, वो सांप तुम्हें काट लेगा और तुम एक बार बात कहने से सुना करो। तो टॉमी फिर क्या करता है, वो अपने से भी बड़े साइज का कहीं से डंडा उठा लाता है और वो उस सांप को मारने के लिए बिल्कुल रेडी होता है। तभी अचानक से फिर क्या होता है, वो सांप उन लकड़ियों के ढेर में से निकलते हुए वो उनके घर के एक सुरंग की तरफ या एक होल की तरफ जाने लगता है और टॉमी और उनका एक पालतू डॉग जिसका नाम एलिगेटर होता है वो दोनों ही उस सांप को मारने के लिए या उस पर अटैक करने के लिए वो उसके पीछे भागने लगते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली वो सांप उनके घर के उस सुरंग में जो कि ज़मीन और दीवार के बीच में होता है वो उसमें जाकर घुस जाता है या छिप जाता है।
तो अब वो बुश वुमेन जो है वो ये बात जानती थी कि उस सांप का काटना कितना डेडली या डेंजरस हो सकता है, इसीलिए वो क्या करती है, वो अपने सभी बच्चों को वो उन्हें अपने डॉग एलिगेटर के घर के पास एक साथ रुकने के लिए कहती है और तब तक वो किचन में जाकर वो दूध से बने दो पकवान या डिश बनाकर ले आती है ताकि उसकी मदद से वो उस सांप को लुभा सके और उसे उस सुरंग से बाहर निकाल सके। बट अनफॉर्चुनेटली उसका ये प्लान भी नाकामयाब हो जाता है और एक घंटे के इंतज़ार के बाद भी वो सांप उस सुरंग से बाहर निकल कर नहीं आता है। तो अब सूरज जब ढल जाता है और रात होने लगती है और बाहर भी जब तेज़ हवाएं चलने लगती हैं और बिजली कड़कने लगती है, तो बुश वुमेन फिर क्या करती है, वो अपने बच्चों को घर के अंदर ले जाने के बजाय वो उन्हें किचन में लेकर जाती है और वहीं पर एक टेबल होता है, उस पर ही वो उनका बिस्तर सेट कर देती है और उन्हें खिला पिला करके वो वहीं पर उन्हें सुला देती है। पर टॉमी जो है, यानी उनका बड़ा बेटा, वो अपनी माँ से ये कहता है कि माँ, मैं भी रात भर जागना चाहता हूँ और उस सांप को मज़ा चखाना चाहता हूँ। तो उसकी माँ फिर उसे ज़ोर से डांट लगाती है कि तुम हर बात पे इस तरह से ज़िद मत किया करो और चुपचाप से सो जाओ। तो टॉमी जो है वो क्या करता है, वो अपने साथ ही उस बड़े से डंडे को लेकर सो जाता है, जिसकी वजह से उसके छोटे भाई जैकी को सोने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगती है और वो अपनी माँ से बार बार कंप्लेन करता है कि माँ, टॉमी को कहो कि वो इस डंडे को यहाँ से बाहर फेंके, मुझे सोने में तकलीफ़ हो रही है। तो टॉमी फिर उससे बहस करने लगता है और फिर फाइनली उसकी माँ जैकी के लिए थोड़ी सी एक्स्ट्रा जगह बना देती है ताकि जैकी आराम से सो सके। तो अब आधी रात जब बीत जाती है और उसके सभी बच्चे जब सो जाते हैं तो वो बुश वुमेन जो है वो उस टेबल के बगल में ही बैठकर वो अपना ध्यान उस सुरंग पे लगाए रखती है और रात को बिताने के लिए वो सिलाई का काम या फिर एक यंग लेडीज़ के जर्नल को या मैगज़ीन को पढ़ने लगती है। और जब भी उसे थोड़ी सी भी आहट सुनाई देती है तो वो अपना डंडा लेकर बिल्कुल तैयार हो जाती है। तो अब रात को हवाएं जो हैं वो काफ़ी तेज़ चलने लगती हैं, जिसकी वजह से उनकी मोमबत्ती या कैंडल जो है उसके बुझने का ख़तरा भी बढ़ जाता है। तो वो लेडी फिर क्या करती है, वो अपने मोमबत्ती को न्यूज़पेपर की मदद से चारों तरफ से कवर कर देती है ताकि वो उन तेज़ हवाओं से बिल्कुल सेफ़ रहे और उनका डॉग एलिगेटर भी अपनी नज़र उस सुरंग पे बनाए रखता है ताकि जैसे ही वो सांप वहाँ से बाहर निकल कर आए तो वो उस पर अटैक कर दे। तो वो लेडी जो है वो एक काफ़ी बहादुर और करेजियस किस्म की लेडी होती है और वो किसी भी एंगल से कावर्ड या कायर नहीं होती है। बट रिसेंटली उसके ब्रदर इन लॉ यानी उसके हस्बैंड का जो भाई होता है उसके बेटे की सांप काटने की वजह से डेथ हो गई थी और इसके साथ ही कई महीनों से उसे अपने हस्बैंड के बारे में कोई खबर भी नहीं होता है। तो इन्हीं सब चीज़ों की वजह से वो थोड़ी एंग्शियस या चिंता में आ जाती है और वो फिर अपने कुछ पुराने इंसिडेंट्स को याद करने लगती है। तो अब एक एक करके मैं आप लोगों को उन सारे इवेंट्स के बारे में बताता चलूँगा जिसके बारे में वो बुश वुमन बैठकर सोच रही होती है। तो सबसे पहले तो वो उस समय के बारे में सोच रही होती है जब उसकी नई नई शादी हुई थी और उसने ये सोचा था कि वो अपने हस्बैंड के साथ यानी उस ड्रोवर के साथ एक कंफर्टेबल और हैप्पी लाइफ को लीड करेगी, बट अनफॉर्चुनेटली एक ड्रॉट की वजह से यानी सूखा पड़ने की वजह से उसके हस्बैंड को काफ़ी लॉस हो जाता है और उसे काफ़ी कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ता है और इसके साथ ही उसे ड्रोवर के प्रोफेशन को ना चाहते हुए भी अडॉप्ट करना पड़ता है। तो वो बुश वुमेन जो है वो ज़्यादातर समय अकेले ही रहती है और वो दिन रात मेहनत करती है अपने फैमिली के सर्वाइवल के लिए। उसने काफ़ी लंबे समय से अपने हस्बैंड से भी नहीं मिला होता है और जब कभी भी उसका हस्बैंड घर लौटता है तो वो उसे काफ़ी अच्छी तरीके से ट्रीट करता है। अब इसके बाद फिर वो उस इंसिडेंट के बारे में सोचने लगती है जब वो अपने दो आखिरी बच्चों को जन्म देने वाली होती है और उस समय वो मरते मरते बची थी क्योंकि उसके हस्बैंड ने किसी ड्रंकन डॉक्टर को फोर्सफुली बुला लिया था और उस समय वो बुश वुमन भी काफ़ी कमज़ोर थी और उसे बुखार था। तब वो बुश वुमन ने भगवान से प्रे किया था कि भगवान उसकी मदद के लिए किसी को उसके पास भेज दे और कुछ समय के बाद उसके पास एक लोकल एब ओरिजिनल कपल ने आकर उसकी जान बचाई थी। तो एब ओरिजिनल कपल का मतलब है कि एक वहीं के लोकल आदिवासी कपल ने उसकी जान बचाई थी, जिनका नाम किंग जिमी और उनकी मिस्ट्रेस का नाम ब्लैक मैरी था। उन्होंने ही उस क्रिटिकल मोमेंट में उसकी जान बचाई थी। अब इसके बाद फिर वो एक तीसरे इंसिडेंट के बारे में सोचने लगती है जब उसके एक बच्चे की डेथ हो गई थी और उस समय उसने कैसे अपने उस डेथ बच्चे को गोद में लेकर उसने ऑलमोस्ट 19 माइल्स तक चले थे ताकि उसे कोई मदद मिल जाए। तो इसी तरह से सोचते सोचते रात को लगभग दो बज जाती है और वो बुश वुमेन देखती है कि उनका डॉग एलिगेटर जो है वो अभी भी उस सुरंग पे नज़र बनाए बैठा हुआ है। तो वो लेडी फिर क्या करती है, वो जो अपना काम कर रही थी वो उसे साइड में रख देती है और वो फिर से उन इंसिडेंट्स के बारे में सोचने लगती है कि किस तरह से जब उसका हस्बैंड घर पे नहीं था तो कैसे उसने उन नेचुरल कैलेमिटीज़ से, वाइल्ड एनिमल्स से और डिफरेंट सिचुएशन से डील किया था, उन इंसिडेंट्स के बारे में सोचने लगती है। तो सबसे पहले तो वो एक बुश फायर वाले इंसिडेंट को याद करती है जब वहीं पर एक बार झाड़ियों में या वहाँ के सूखे घास में आग लग गई थी, तो कैसे उसने अपने आप को बचाने के लिए और अपने बच्चों को बचाने के लिए उसने अपने एक हस्बैंड के ओल्ड ट्राउज़र को पहनकर और एक लाठी को लेकर उसने अपनी जी जान लगा दी थी उस आग को बुझाने के लिए। और फाइनली फिर वहीं के चार लोकल बुशमैन की मदद से उसने उस आग पे काबू पाया था।
इसके बाद फिर वो एक फ्लड यानी बाढ़ वाले इंसिडेंट को याद करती है, जब काफ़ी तेज़ बारिश और बाढ़ आने की वजह से उसके हस्बैंड के द्वारा बनाया गया एक डैम यानी पानी रोकने के लिए एक बाँध बनाया था जो उसके हस्बैंड ने, वो उस बाढ़ के पानी की वजह से टूट जाता है, जिसकी वजह से वो उस समय काफ़ी रोती भी है और वो सोचती है कि वो अपने हस्बैंड को क्या जवाब देगी। फिर इसके बाद वो उस इंसिडेंट के बारे में सोचने लगती है जब उसने अपने दो बेस्ट काउस को एक प्लूरोनिमोनिया नाम की बीमारी की वजह से खो दिया था। फिर इसके अलावा वो एक बुल इंसिडेंट को याद करती है जब एक पागल सांड ने उसके घर को घेर रखा था, तब उसने अपने घर के दीवार से, यानी उसके घर के दीवार में एक होल था, तो उसमें से उसने एक पुरानी बंदूक से निशाना लगाकर उस पागल सांड को मार गिराया था। फिर उसने क्रो और ईगल से भी फाइट किया था जो कि उसके मुर्गियों पे या उसके चिकन्स पे नज़र रखे हुए थे। और लास्टली उसने कुछ अजनबी बुशमैन से भी डील किया था जब उसके हस्बैंड घर पे नहीं थे, तो उसे अकेले ही उन अजीब से लोगों से टैकल करना पड़ा था। बट इन सब चीज़ों के अलावा भी उस लेडी के लाइफ में कुछ प्लेजरेबल या हैप्पी मोमेंट्स भी होते हैं, जैसे कि उसे यंग लेडीज़ के जर्नल या मैगज़ीन पढ़ना काफ़ी अच्छा लगता है और वो हर संडे अपने बच्चों को और अपने आप को अच्छे से तैयार करके वो बाहर वॉक के लिए जाया करती है, जिसमें उसे खुशी मिलती है। तो अब इन सारे इवेंट्स को सोचते सोचते इसी तरह से पूरी रात बीत जाती है और जब सुबह होने वाला होता है या जब डॉन का टाइम होता है तो उसे फिर रियलाइज़ होता है कि उसकी मोमबत्ती जो है वो ख़त्म होने वाली है। तो इसीलिए वो आग को जलाए रखने के लिए वो लकड़ियों के ढेर में से कुछ लकड़ियाँ निकालने के लिए जाती है और जैसे ही वो एक स्टिक या एक लाठी की मदद से वो लकड़ियों को खींचती है तो सारा लकड़ी जो है या पूरा वुड पाइल जो है उस लेडी के ऊपर गिर पड़ता है और वो बैठकर रोने लगती है। और तब उसे याद आता है कि जिस एब ओरिजिनल मैन या आदिवासी को उसने इस वुड पाइल को कंस्ट्रक्ट करने के लिए कहा था, उसने इस वुड पाइल को या लकड़ियों के ढेर को उसने हॉलो या खोखला ही कंस्ट्रक्ट किया है और उस आदमी ने इस वुड पाइल को सिर्फ सामने से ही भर दिया था और अंदर से इसे खोखला रखा था, जिसकी वजह से वो लकड़ियाँ उसके ऊपर गिर पड़ी। और फिर बाद में जब वो अपने आँसू पोंछने के लिए अपनी रुमाल निकालती है तो उसकी उंगली से ही फिर उसके आँख में लग जाती है, क्योंकि उसके रुमाल में छेद होता है और तब उस समय उसे अपने सिचुएशन पे हँसी आने लगता है। तो अब इस स्टोरी के लास्ट में क्या होता है, पूरी रात इसी तरह से बीत जाती है और जैसे ही सुबह होने वाला होता है तभी अचानक से वो सांप उस सुरंग से बाहर निकलता है और एलिगेटर यानी उनका वो डॉग जो है वो उसका पीछा करते हुए वो उसे पकड़ लेता है और फिर वो उसे मार देता है। और जिसके बाद फिर वो बुश वुमेन एक लाठी की मदद से उस मरे हुए सांप को जलते हुए आग में डाल देती है या फेंक देती है। और बाद में जब उनका बेटा टॉमी जागता है और अपने माँ के आंखों में आंसू देखता है तो उस समय वो खुद से प्रॉमिस करता है कि वो कभी भी एक ड्रोवर मैन नहीं बनेगा, क्योंकि उसके पिता के गैर मौजूदगी में उसने अपने माँ को कितने प्रॉब्लम्स अकेले ही सफ़र करते हुए देखा है। तो वो इसीलिए खुद से प्रॉमिस करता है कि वो कभी भी ड्रोवर मैन नहीं बनेगा। और उसकी माँ फिर उसके फोरहेड पे किस करती है और उसे अपने सीने से लगा लेती है। तो इस तरह से ये वीडियो ख़त्म होता है एंड I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.